नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mr.Medicine Guru में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानकारी देने वाले हैं dydrohope tablet के बारे में, जिसके यूजेज, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, साथ ही साथ इसके एमआरपी और किस किस इंडिकेशन में यानी किस किस प्रॉब्लम्स में डॉक्टर इस मेडिसिन को रिकमेंड करते हैं पेशेंट के लिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से हम देंगे। तो बने रहें वीडियो के लास्ट तक। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेडिसिन से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर हम अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर करें तो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से जरूर पहुंचे। दोस्तों हम बात कर रहे हैं dydrohope tablet के बारे में, तो सबसे पहले जान लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। इसका कंपोजिशन दोस्तों जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, each film coated tablet contains dydrogesterone IP 10 milligram इसमें दिया हुआ है। बात करें कंपनी की तो manufactured in India by Corona Remedies Private Limited. दोस्तों यह Corona Remedies Private Limited company के द्वारा बनाई और बेची जाने वाली मेडिसिन है। बात करें स्टोरेज के बारे में तो दोस्तों इसे आप रूम टेम्परेचर में रख सकते हैं। पैकिंग की बात करें तो कुछ इस तरह का दोस्तों इसका पैक होता है जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। एक स्ट्रिप में दोस्तों इसके 10 टैबलेट्स पाए जाते हैं, जिसकी एमआरपी की बात करें तो पाँच सौ उनतालीस रुपये यानी फाइव थर्टी नाइन रुपीज़ में एक स्ट्रिप मिलती है, जिसमें कि 10 टैबलेट्स पाए जाते हैं जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। बाकी समय के अनुसार दोस्तों एमआरपी बढ़ती रहती है। अब बात करेंगे दोस्तों कि dydrohope tablet जो है किस प्रॉब्लम्स में लिखी जाती है, यानी किस किस इंडिकेशन में इस टैबलेट का रिकमेंडेशन डॉक्टरों के द्वारा किया जाता है। दोस्तों सबसे ज़्यादा इस मेडिसिन का रिकमेंडेशन डॉक्टरों के द्वारा महिला बांझपन वाले प्रॉब्लम में किया जाता है। दोस्तों महिला बांझपन वाले प्रॉब्लम में इस मेडिसिन को सबसे ज़्यादा डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। दोस्तों यह क्या करती है कि महिलाओं के पीरियड को नियमित करती है और बार-बार जो उन्हें गर्भपात वाली प्रॉब्लम रहती है यानी रिकरेंट मिसकैरेज वाली जो प्रॉब्लम रहती है उनको रोकने में dydrohope tablet मदद करती है। साथ ही साथ दोस्तों पीरियड के दौरान अगर महिलाओं को तेज़ दर्द होता है तो उसको भी दोस्तों यह कम करने में काफ़ी हेल्पफुल होती है। और जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा तनाव या फिर बेचैनी वाली प्रॉब्लम रहती है, हार्ट फ्लैशेस वाले प्रॉब्लम रहते हैं, उसमें भी dydrohope tablet डॉक्टर के द्वारा रिकमेंड किया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों इसका दूसरा जो इंडिकेशन है प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, जिसको पीएमएस कहा जाता है। दोस्तों प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम एक शारीरिक और भावनात्मक परेशानियों का मिश्रण होता है महिलाओं में, जो तब होता है जब किसी महिला का मासिक धर्म यानी कि जो है मेंसेस वगैरह इरेगुलर हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी दोस्तों dydrohope tablet को दिया जाता है। कुल मिलाकर दोस्तों यह दवा कई सारी असुविधाओं को कम करने और आपके मूड में यानी महिलाओं के मूड में सुधार करने के लिए दी जाती है। उनके जीवन शैली में बदलाव जैसे नियमित एक्सरसाइज, योग, स्वस्थ आहार और भरपूर नींद न लेना, इन सारे प्रॉब्लम्स की वजह से जो उनको प्रॉब्लम होती है उसको दूर करने के लिए dydrohope tablet को लिखा जाता है। साथ ही साथ दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग एंडोमेट्रियोसिस वाले प्रॉब्लम में भी किया जाता है। एंडोमेट्रियोसिस दोस्तों एक प्रकार की समस्या होती है जहां पर दोस्तों एंडोमेट्रियम यानी कि जो है गर्भाशय के अंदर की जो रेखा बनने वाले ऊतक होते हैं उनमें जो है बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, तो उनको दोस्तों ठीक करने में भी यह dydrohope tablet रिकमेंड की जाती है।
गर्भाशय में दोस्तों असामान्य तरीके से जो है ब्लड निकलना, उसको भी दूर करने के लिए इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ गर्भपात की रोकथाम के लिए भी इस मेडिसिन का रिकमेंडेशन डॉक्टरों के द्वारा किया जाता है। यानी बार बार किसी महिला का अगर जो है मिसकैरेज हो रहा है, बच्चा जो है कंसीव होता है, उसके बाद प्रॉब्लम होती है, तो उस कंडीशन में भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है डॉक्टरों के द्वारा। तो ये तो थे दोस्तों dydrohope tablet के बेनिफिट्स के बारे में जानकारी। अब जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों इस टैबलेट के लेने से हो सकता है पेशेंट को थोड़ी बहुत वॉमिटिंग वाली टेंडेंसी हो, या फिर नौसिया, या फिर जो है डायरिया वाली प्रॉब्लम, या फिर गैस वाली प्रॉब्लम दिख सकती है। बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट देखने पे आप अपने डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करें, उसके बाद इस मेडिसिन का यूज करें। तो ये थी दोस्तों dydrohope tablet की सारी जानकारी। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।